Welcome to Magnet Brains. ये है वो प्लेटफॉर्म जहां आपको कंटेंट मिलता है इंग्लिश में भी, हिंदी में भी, वो भी फ्री, किंडरगार्टन से लेके ग्रेड 12 तक का। तो मैं हूं तुम्हारी वैदेही मैम और हम डिस्कस कर रहे हैं previous year, previous year question paper. कौन से वाले मैम? अरे बाबा CBSE के ही। मैंने बताया था कि CBSE के तीन पेपर निकलते हैं हर साल। पहला होता है दिल्ली वाला, दूसरा होता है ऑल इंडिया लेवल वाला जिसको जनरली बोर्ड एग्जाम करके बोलते हैं, और आखिरी होता है अब्रॉड वाला। तो हम हर जो सेक्टर है, हर जो सेक्शन है, हर पेपर हम डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है। तो पहले हमारा डिस्कशन 2020 पेपर का हो चुका है, अभी हम डिस्कस कर रहे हैं 2019 के पेपर। 2019 में भी आज हम डिस्कस करने वाले हैं मेन एग्जाम इंडिया, मतलब ऑल इंडिया लेवल वाला। तो दिल्ली वाला मैम ऑलरेडी हो चुका है, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करें। तो क्या करोगे, पेन उठाओ, कॉपी उठाओ, बुक उठाओ। तुम जब देखोगे कि कोई पर्टिकुलर क्वेश्चन रिपीट है तो उसको हम इंपॉर्टेंट वाले सेक्शन में ऐड करते चलेंगे, ठीक है। तो चलो आज का फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्या बोल रहा है 2019 का ऑल इंडिया लेवल वाला पेपर। अच्छा एक और चीज, अब बोलोगे मैम सेट 3 तो बाकी सेट 2 और सेट 1 कहाँ गए? वापस सेट के अंदर के क्वेश्चन सारे सेम होते हैं, सिर्फ नंबर ऊपर नीचे होते हैं। तो सेट यहाँ भले 1 लिखा रहे, 2 लिखा रहे या 3 लिखा रहे, है क्वेश्चन सेम ही, घबराओ मत, ठीक है। चलो स्टार्ट करते हैं। पहला, how are members of genus Glomus useful to organic farmer. अरे ग्लोमस का मतलब क्या होता है, याद करो, ये कुछ और नहीं बल्कि क्या है, माइकोराइजल जो, अ, हमारा एसोसिएशन होता है हायर रूट्स के साथ, तो वो क्या करता है, एक सिम्बायोटिक रिलेशनशिप में रहता है। याद करो मैंने बताया था सिर्फ माइकोराइजा में कौन सा न्यूट्रिएंट एब्जॉर्ब हो रहा है, फॉस्फोरस। बाकी सब अगर कोई भी सिम्बायोटिक रिलेशनशिप बोलोगे तो क्या बोलोगे, नाइट्रोजन। एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन को फिक्स कर रहा है ऑर्गेनिक फॉर्म में, ठीक है। पर यहाँ पूछा क्या है, ग्लोमस के बारे में, मतलब क्या माइकोराइजा, मतलब क्या, अ, जो नाइट्रोजन एब्जॉर्ब कर रहा है, और क्या कर रहा है, और जो डिजीज रेजिस्टेंट बना रहा है, जितने भी रूट रिलेटेड डिजीज है उससे रेजिस्टेंट बना रहा है प्लांट को, और क्या कर रहा है, कुछ नहीं। जब res-, डिजीज रेजिस्टेंट बन जाएगा तो उसकी ग्रोथ क्या होगी, ज़्यादा होगी, तो प्रोडक्टिविटी भी ज़्यादा होगी। चलो आंसर देखते हैं। Glomus pred-, uh, belong to a group of fungi which form mycorrhiza या micro, mycorrhizal association. They form symbiotic association with plant and absorb phosphorus from soil and pass it, it to the plant. Such association help the plant in other ways as well.
Resistant to root borne pathogen, tolerance to salinity and drought. तो ये क्या है, ये सारे कीवर्ड्स हैं, ठीक है। This also result in overall increase in plant growth and development. मतलब फॉस्फोरस तो एब्जॉर्ब कर ही रहा है, रूट रेजिस्टेंट बना रहा है, साथ में किसके अगेंस्ट रेजिस्टेंट बना रहा है, सैलिनिटी। सैलिनिटी मतलब ज्यादा खारापन, ठीक है। उसके बाद ड्रॉट मतलब सूखा, ठीक है। आई बात समझ में, मूव करें आगे। तो देखो बोलोगे मैम इस टाइप का क्वेश्चन 2020 के भी पेपर में था, बिल्कुल सही, तो वहां भी पूछा गया और 2019 में भी पूछा जा रहा है। मतलब कुछ समझ में आ रहा है, ये जो सिम्बायोटिक रिलेशनशिप है माइकोराइजा का, ये थोड़ा इंपॉर्टेंट जोन में आ रहा है। चलो अगले क्वेश्चन पे मूव करते हैं। Biotechnological techniques can help to diagnose the pathogen much before the symptom of the disease appear in the patient. हाँ, हमने बहुत सारी टेक्निक पढ़ी हुई है जिसको मोलेकुलर टेक्निक के नाम पे पढ़ा हुआ है, जैसे पीसीआर हुआ या फिर एलाइजा हुआ। याद आया, एलाइजा किसके लिए मैम? एचआईवी के लिए। पीसीआर किसके लिए मैम? वो एचआईवी के लिए भी और कोरोना के लिए भी अभी रिसेंटली। चलो आगे देखते हैं। Okay, suggest any two such technique. लो अभी बोला तो एलाइजा और पीसीआर, वही तो आंसर हुआ। Two such technique which help in diagnose the pathogen much before the symptom of the disease appear in the patient are ELISA and PCR. अब देखो अगर इस क्वेश्चन को और कॉम्प्लिकेट करना है ना, तो इसका बोलेंगे and give the abbreviation of the two technique, मतलब फुल फॉर्म लिख के आओ। तो एलाइजा का बताओ, भले यहाँ नहीं पूछा है पर अब तुम याद कर ही रहे हो तो बता ही दो। एलाइजा का क्या फुल फॉर्म होता है? एंजाइम लिंक्ड इम्यूनोसॉर्बेंट ऐसे, और पीसीआर का पॉलीमरेज चेन रिएक्शन। तो ये अपन को याद रखना है, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे मूव करें तो देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है। Mention the form in which inactive protein toxin. जैसे ही इनएक्टिव प्रोटीन टॉक्सिन आया, बताओ क्या क्या याद आ रहा है। प्रोटीन मतलब, और वो भी टॉक्सिन, तो एक ऐसा कौन सा इनएक्टिव प्रोटीन है ma'am? Cry protein, C R Y capital में क्राई प्रोटीन, जो किससे कोड होता है मैम? एक जीन से कोड होता है। हमने तीन चीज जीन पढ़े हैं, दो है बोलवर्म के, एक है कॉर्न बेयरर के। तो जीन का नाम बताओ, cry one A B A C, ठीक है, मतलब ए बी अलग और फिर क्राई वन ए सी अलग, ठीक है मैम। कहाँ मिलता था मैम? एक बैक्टीरिया में, जिसका नाम बताओ मैम, बैसिलस थुरिनजेनेसिस, ये इसी को मैम बीटी बोलते हैं, बिल्कुल सही। क्या होता था मैम? ये इनएक्टिव रहता था, पर जैसे ही पेस्ट मतलब बोलवर्म इसको, अ, इनगल्फ करेगी तो ये जो प्रोटीन है ये उसके गट में जाके अल्कलाइन पीएच के प्रेजेंस में एक्टिव हो जाएगा और वहाँ पे पोर्स क्रिएट करेगा, लाइसिस हो जाएगा, जिससे डेथ हो जाएगी उस पेस्ट की, और इस तरीके से हमारा प्लांट रेजिस्टेंट बन जाएगा उस पर्टिकुलर पेस्ट के अगेंस्ट। बहुत बढ़िया, अब आगे पढ़ ले। ओके, Mention the form, the form in which inactive protein toxin is produced by Bacillus thuringiensis. How does it get activated in the pest body to kill it? लो सब तो बोल दिया। The bacterium Bacillus thuringiensis produce BT toxin in an active form known as prototoxin. अब देखो तुम चाहो तो लिखो, यहाँ पे क्या लिखोगे कि दिस प्रोटोटॉक्सिन। अब, अब आंसर की मैं यहाँ दिया है, पर अपन को क्या चलना है, पूरा सेफ गार्ड चल, क-, चलना है, बिल्कुल भी रिस्क नहीं उठा सकते, रिस्क नहीं उठा सकते बाबा, ठीक है। तो देखो तो क्या बोले, क्या लिख सकते हो कि this toxin is coded by a cry gene, ठीक है। आई बात समझ में, तो एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन हो गई। क्या पता अगर मार्किंग स्कीम में क्राई जीन के बारे में मेंशन हो और तुम सब इतना सा मेंशन करना भूल गए तो जबरदस्ती के पॉइंट फाइव मार्क्स कट जाएँगे। तो भैया चांस क्यों उठाना है, मेंशन कर दो, ठीक है। And this cry gene is producing what, cry protein, and this protein is what, inactive and poisonous in nature. किसके लिए, उस वर्म के लिए। This inactive toxin get activated by the alkaline pH in the gut of the insect. आई क्या कहानी समझ में? यही तो सब कुछ हमने बोला था, वही पूछ लिया, वो लिख दिया, हुआ क्लियर। तो देखो ये मेथड सबसे सही है, जैसे ही क्वेश्चन पढ़ो उससे रिलेटेड सब मेमोराइज करो, फिर बचा हुआ क्वेश्चन पढ़ो, ठीक है। मूव करें आगे, चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं। Human are categorise as regulator, बहुत बढ़िया। जैसे ही रेगुलेटर पढ़ा तो जल्दी से बताओ रेगुलेटर का एक और नाम क्या है? Ma'am warm blooded organism. Warm blooded का एक और नाम क्या है? मैम होमियोथर्मिक, ठीक है। तो होमियोथर्मिक का एक और नाम बताओ मैम यूरिथर्मल। अच्छा होमियोथर्मिक करते क्या है? मैम होमियोस्टासिस करते हैं। कैसे करते हैं मैम? अपने बॉडी का टेम्परेचर कांस्टेंट रखते हैं, भले बाहर कितना भी गर्म हो जाए, भले कितना भी ठंडा हो जाए। करते कैसे हैं मैम? वो अपने बॉडी में टेम्परेचर चेंजेस, जैसे हमारे केस में हमारे पास स्वेट ग्लैंड्स है तो हम स्वेट ग्लैंड को एक्टिवेट करके, मतलब ज़्यादा अगर गर्मी हो रही है तो पसीना निकाल के, क्योंकि वो हीट भी लेते हुए जाता है, और ठंड लग रही है तो जो स्किन के नीचे मसल्स है वो फ्रिक्शन क्रिएट करती है, गूजबम्स आता है और फ्रिक्शन हीट प्रोड्यूस करता है, ठीक है, सब याद आ गया। चलो आगे बढ़ते हैं। Human are categorise as regulator, हाँ पता है। अच्छा एक और चीज, जैसे ये बोलेंगे तो वो ग्राफ कुछ याद आ रहा है, कुछ इस टाइप का ग्राफ था, एक ऐसा था, एक ऐसा था और एक ऐसा था। ये था तुम्हारा क्या है, एक्सटर्नल एनवायरनमेंट, और वाई एक्सिस पे क्या था, इंटरनल एनवायरनमेंट। तो रेगुलेटर वाला बता सकते हो कौन सा था? हाँ मैम, जो हॉरिजॉन्टल था वो था तुम्हारा रेगुलेटर का। बहुत बढ़िया, चलो explain how they maintain a constant normal body temperature. अरे बोला तो इतना सारा एक्सप्लेन किया, उसी तरीके से तो मेंटेन करेगा। चलो पढ़ते हैं। Regulator are those organism which are able to maintain homeostasis by physiological mean. During summer, when outside temperature is greater than the body temperature 37 degree Celsius, we sweat. अभी तो बोला इतनी स्वेटिंग होती है।
Which result in evapora-, evaporative cooling. During winter, when outside temperature is less than the body temperature, we start to shiver. ठंड क्यों? क्योंकि जो मसल है वो क्या क्रिएट कर रही है? फ्रिक्शन क्रिएट कर रही है, जिससे क्या प्रोड्यूस हो रहा है? हीट। ठीक है, uh, which is a kind of exercise that produce heat and raise the temperature. हुआ क्लियर? मूव करें आगे, इजी था ना ये, चलो आगे मूव करते हैं। तो देखो एक और चीज, यहाँ पे उन्होंने रेगुलेटर दे दिया। अब हो सकता है इसी क्वेश्चन को मॉडिफाई करके किसके बारे में पूछ ले, कॉन्फॉर्मर्स के बारे में पूछ ले कि कॉन्फॉर्मर्स क्या है और कैसे वो अपना बॉडी टेम्परेचर मेंटेन नहीं कर सकते, तो उसके लिए वो क्या करते हैं। तो बताओ, जो लोग फिजियोलॉजिकल एडॉप्टेशन नहीं कर सकते वो क्या करते हैं, बिहेवियर में चेंजेस लाते हैं, या तो उस जगह से भाग जाते हैं, ठीक है, या तो सो जाते हैं। याद आया, सो जाते हैं मतलब, अ, एस्टिवेशन और हाइबरनेशन, ठीक है। अब बोलोगे मैम पर पोलार बियर भी तो हाइबरनेशन करता है और पोला-, पोलार बियर तो मैमल है, हाँ वो कोप अप नहीं कर मारा, कर पा रहा है इसलिए हाइबरनेशन कर रहा है। क्लियर हुआ उतना? मूव करें अगले क्वेश्चन पे। चलो, how will you measure population density of fish in a lake? अगर याद आ रहा हो तो सेम क्वेश्चन हमने कहाँ डिस्कस किया था, फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन में, कि बताओ एक लेक है उसमें हमें पॉपुलेशन डेंसिटी मेजर करनी है मछलियों की, तो हम क्या करेंगे, एक कैच डालेंगे और कैच में जितनी, कैच मतलब जाली डालेंगे और पकड़ेंगे मछलियों को, तो जितना मछलियाँ पकड़ में आ गई उस अकॉर्डिंग हम एस्टिमेशन लगाएंगे कि अराउंड अराउंड इस पर्टिकुलर एरिया में कितना पॉपुलेशन डेंसिटी है उस पर्टिकुलर फिश की स्पीशीज का। चलो आंसर देखते हैं। Population density is a measure to determine the number of individual of a species in a particular unit area. But sometimes it is not practical to count the number of individual of a species. Therefore, in some cases, relative density are used to determine the population size in a given area. The population density of fish is determined by fish caught per trap. आई बात समझ में? बोला था ना जो कैच करेंगे, कैच मतलब ये वाला कैच नहीं, कैच मतलब यहाँ पे तुम मछली डालोगे, पकड़ोगे, ठीक है। तो fish caught by per trap. तो ये क्वेश्चन में अब कीवर्ड्स क्या है, सबसे पहले डिटरमाइन क्या कर रहा है, number of a particular species living in a particular area. पर जब ये नंबर काउंट करना मुश्किल हो जाता है तो हम क्या यूज करते हैं, टेक्निक रिलेटिव डेंसिटी का। और फिशेस के केस में हम क्या करेंगे कि हर ट्रैप में कितनी मछलियां पकड़ी गई उसके अकॉर्डिंग हम क्या लगाएंगे, एक एस्टिमेट लगाएंगे कि अच्छा इस पर्टिकुलर एरिया में इतनी मछलियां रह रही हैं। हुआ क्लियर? चलो इसका बी पार्ट देखते हैं। In a pond there are 100 frog, ठीक है, 100 फ्रॉग है। 20 more were born in a year, मतलब 20 और बॉर्न हो गए, तो 100 क्या है तुम्हारा, वो मेन डेंसिटी बता रहा है, पॉपुलेशन डेंसिटी, और 20 और पैदा हो गए मतलब बर्थ रेट बता रहा है। Calculate the birth rate of this population, मतलब ये बर्थ नंबर बता रहा है। तो जल्दी बताओ, तुमने एक फॉर्मूला पढ़ा होगा बर्थ रेट का, क्या, अगर बर्थ रेट निकालना है तो number of birth upon total population into hundred. तो बर्थ कितनी हुई थी अभी बताए, ट्वेंटी पैदा हुए, और टोटल पॉपुलेशन कितनी थी तुम्हारी ओरिजिनल? तो देखो वापस जाओगे क्वेश्चन पे देखने, बोलोगे मैम सौ ही तो थे। अरे क्यों सौ थे? सौ और बीस अब नए पैदा हो गए, तो बताओ टोटल पॉपुलेशन अब कितनी हुई? हंड्रेड प्लस ट्वेंटी मतलब कितना? वन ट्वेंटी। अब आई कहानी समझ में कि इसको डिवाइड क्यों किया गया है वन ट्वेंटी से। अब तुम लोग यहीं सबसे बड़ी गड़बड़ी करके आते हो। तुम क्या करते हो, जितने नए बर्थ हुए डिवाइडेड बाय जितनी पॉपुलेशन क्वेश्चन में दी है। पर बाबा जोड़ो तो सही, अब वो पैदा हो गए, ये क्या है, एडिटिव प्रॉपर्टी है। तो अब नई पॉपुलेशन कितनी हुई, वन ट्वेंटी। तो नंबर ऑफ बर्थ ट्वेंटी, अब टोटल पॉपुलेशन वन ट्वेंटी इंटू हंड्रेड, बस। फिर क्या करोगे, कैंसिल करोगे, ट्वेंटी से ट्वेंटी गया, ये गया तुम्हारा किससे, सिक्स जा, ठीक है, टू सिक्स जा ट्वेल्व, और बस ये आ गया तुम्हारा सिक्स पॉइंट सिक्स सिक्स। आई बात समझ में? मूव करें आगे। ओके, अगला क्वेश्चन। अच्छा एक और चीज, ये जो है ये अभी बर्थ रेट पे क्वेश्चन है, इसी क्वेश्चन को तो चेंज करके डेथ रेट भी बोल सकते हैं। तो अगर यहाँ लिख दिया कि डेथ पर ईयर, ठीक है, पर उन्होंने बोला इन अ ईयर, और ये बताया उसमें कि एक साल की इन अ ईयर क्या था, पॉपुलेशन थी, तो उस केस में पूरा चीज चेंज हो जाएगी। ठीक है, मूव करें आगे। चलो ड्रॉ अ स्टेबल, जैसे ही स्टेबल बोल रहे हैं तो ठीक है आगे भी पढ़ लेते हैं। ह्यूमन एज पिरामिड, तो जब स्टेबल बोलते हैं, स्टेबल का मतलब क्या होता है मैम? हमने एज पिरामिड पढ़े हैं तीन टाइप के, एक्सपैंडिंग जो बड़े से छोटा छोटा और एकदम ऊपर, स्टेबल जिसमें अप्रोक्सीमेटली जो तीनों स्टेजेस है वो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट सेम चल रही हैं, ठीक है, और आखिरी आता है डिक्लाइन जो इन्वर्टेड पिरामिड बोल सकते हैं जिसको, जिसमें जो पोस्ट रिप्रोडक्टिव एज है वो ज़्यादा है, रिप्रोडक्टिव कम है, और सबसे कम कौन सा है, प्री रिप्रोडक्टिव। ठीक है, comment on the population growth rate that is depicted by it. चलो वो बताना है कि उस हिसाब से ग्रोथ रेट क्या है, तो आंसर में ही बोल दिया। तो सबसे पहले स्टेबल का पॉपुलेशन ह्यूमन एज पिरामिड बना दो, बना दिया मैम। अब इसमें इस खासियत क्या है, अब बोलोगे मैम पर ये तो थोड़ा एक्सपांडिंग जैसा लग रहा है, लग रहा है क्योंकि तुम्हारे बुक में एकदम जो एक्सपैंडिंग वाला है वो कुछ इस तरीके से दिया हुआ है, ठीक है, इतना ज़्यादा डिफरेंस दिया हुआ है। अब तुमको लग रहा है कि नहीं मैम इसमें हमारे मार्क्स कट सकते हैं, तो क्या करो, <coughs> सेवर साइड रहने के लिए कुछ इस तरीके से बना दो, ठीक है। तो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट तुम्हें ज़्यादा डिफरेंस नहीं दिखेगा, पर उसको लेबल ज़रूर कर देना। इसको क्या लिखोगे, प्री रिप्रोडक्टिव, ठीक है। फिर उसके बाद इन दोनों को मेंशन करो कि ये क्या है, रिप्रोडक्टिव।
और ये वाली क्या है, चाहो तो ज़्यादा एक्सपैंड कर दो और लिखो ये दोनों पोस्ट रिप्रोडक्टिव, ठीक है। तो लेबल करना मत भूलना, नहीं तो सारे का सारा क्या हो जाएगा, गड़बड़ हो जाएगा, ठीक है। अब उसका एक्सप्लेनेशन भी करो कि स्टेबल का मतलब क्या है। चलो देखते हैं। The population show less number of individual in the pre reproductive age while the number of individual in reproductive and post reproductive age structure are almost equal. मतलब इन दोनों में क्या है, ज़्यादा स्टेबिलिटी चल रही है, ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। हाँ, थोड़ा बहुत डिफरेंस है प्री रिप्रोडक्टिव में, पर जो मेजर हमारी कैटेगरी, कैटेगरी है, कैटेगरी नहीं कैटेगरी है रिप्रोडक्टिव और पोस्ट रिप्रोडक्टिव वाली, उसमें ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। अच्छा जल्दी बताओ, अगर यहाँ चलो पूछा भी नहीं है पर तुम अपना आंसर को सपोर्ट करने के लिए एक एग्जाम्पल लिख के आओगे, तो कौन सा एग्जाम्पल पढ़ा था हमने स्टेबल का? सारी डेवलप्ड कंट्री। अच्छा एक बात बताओ, एक्सपैंडिंग का क्या पढ़ा था मैम? इंडिया। अच्छा डिक्लाइन का क्या पढ़ा था मैम? जापान। याद रहेगा। आगे मूव करें, चलो अगले क्वेश्चन पे मूव करते हैं। वाह, व्हाट इज क्रायो प्रिजर्वेशन? अरे इतनी बार आ गया, देखो क्रायो प्रिजर्वेशन पे भी क्वेश्चन आ रहा है, तो जल्दी बताओ क्रायो प्रिजर्वेशन क्या होता है? मैम लिक्विड नाइट्रोजन पे माइनस वन नाइंटी सिक्स डिग्री सेल्सियस पे अगर कुछ चीज स्टोर कर रहे हो तो अपने वायबिलिटी, अपनी जो प्रॉपर्टी वो लूज नहीं करती, बस अभी कुछ टाइम के लिए वो फ्रीज आउट हो जाती है, उसके बाद उसकी अभी भी पोटेंसी, जो पोटेंशियल है वो मेंटेन रहता है। बहुत सही। किसका करते हैं क्रायो प्रिजर्वेशन? मैम सीड्स का करते हैं, पोलन का कर सकते हैं, उसके बाद गैमीट्स का कर सकते हैं, मतलब ओवम और स्पर्म का कर सकते हैं, इनफैक्ट, um, कुछ सेल्स का भी कर सकते हैं, जैसे सोमैटिक सेल हो गई, ठीक है मैम, मतलब मैम जैसे अम्बिलिकल कॉर्ड को भी तो करते हैं क्रायो प्रिजर्व, याद आया। चलो आगे पढ़ते हैं। Mention how it is used in cryo conservation of biodiversity. अरे सीड बैंक हो गए, पोलन बैंक हो गए, ये सब क्या है? Conservation of biodiversity. चलो आंसर पढ़ते हैं। Cryo preservation is a method to preserve cell और tissue structure in an extremely cold environment minus 196 degree Celsius by using liquid nitrogen. Extreme cold condition seize any metabolism. मैंने बोला था ना कि सारी मेटाबॉलिज्म क्या हो जाती है, रुक जाती है। सेल मरा नहीं है, बस सीज हो गया है। अब इसका बेस्ट एग्जाम्पल है एवेंजर्स में जो हमारे कैप्टन अमेरिका थे, वो कुछ और नहीं बल्कि क्रायो प्रिजर्व हुए थे। याद करो इंजेक्शन कब लगा था और वो कैप्सूल के अंदर थे, और जब वापस जगे थे तो वो एज इट इज ही यंग थे, है ना, कुछ चेंज नहीं हुआ था। इनफैक्ट जो विंटर सोल्जर है बाकी, वो भी क्या हुआ था, क्रायो प्रिजर्व ही हुआ था। ठीक है, मूव करें आगे। ठीक है, पर ये एग्जाम्पल इसमें मत लिख के आना एग्जाम में, है ना, एग्जामिनर को नहीं पता एवेंजर कौन है, कैप्टन अमेरिका कौन है। ये मैं तुमको बता रही हूँ कि तुमने लाइव क्या, लाइव मतलब फ्रिक्शन मूवीज में क्या देखा हुआ है। ठीक है, चलो Cryopreservation is used in the preservation of pollen, seeds and other imprints of biodiversity. This act as a gene bank which can sustain diversity in the face of catastrophic e-, events like war. आई बात समझ में? मतलब अभी ऐसा लग रहा है कि अरे कंडीशन बेकार है, हो सकता है ये मेरी जितनी भी स्पीशीज़ है, ये नेशनल पार्क में जितने भी एनिमल्स रखे, हो सकता है एक्सटिंक्ट हो जाए, हो, हो सकता है कि एनवायरमेंटल कंडीशन ऐसे आ रही हो। तो एक काम करते हैं, उनके गैमीट्स या जीन या फिर सीड्स को क्या कर लेते हैं, प्रिजर्व कर लेते हैं। जब सारी चीज़ें नॉर्मलाइज हो जाएंगी और इन केस अगर सारे बाहर ख़त्म हो गए, पर सबके क्या हमारे पास प्रेजेंट है, जीन प्रेजेंट है। आई बात समझ में? मूव करें अगले क्वेश्चन पे। Study the figure of vector PBR 322 given. मैंने बोला था प्लाज्मिड PBR 322 पे पक्का एक ना एक क्वेश्चन होता है, तो देख लो है क्वेश्चन, उन्होंने दिया है स्टडी करने के लिए, चलो स्टडी कर लिया। अब क्या करना है, identify A B C D and explain their roles in cloning vector. तो ये है क्वेश्चन, वहां मत देखो, स्टार्टिंग से आंसर ही देखने लगोगे क्या। तो जल्दी से बताओ ए क्या हुआ, मैंने बताया था पहले क्या आता है तुम्हारा एम्पीसाई, एम्पीसिलिन, फिर क्या आता है तुम्हारा टेट्रासाइक्लिन, ठीक है, देख लो दिख रहा है, ठीक है। उसके बाद सी क्या है मैम, आरओपी है, जो क्या कंट्रोल करता है कि कितनी कॉपीज प्रोड्यूस होंगी। उसके बाद पर वो कॉपीज शुरू कहाँ से होंगी, रेप्लिकेशन की, जिसको क्या बोलते हैं, ओराए बोलते हैं, ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन, ठीक है, याद रहेगा। तो ये एम्पीसिलिन, वो टेट्रासाइक्लिन, पर क्या रेजिस्टेंट जीन, जिसको कैसे लिखते हैं ए एम पी और आर, आर मतलब रेजिस्टेंट जीन। सिमिलरली टेट्रासाइक्लिन का टी ई टी और ऊपर आर, ठीक है, इतना आया समझ में। मैंने बोला था कि सारे के सारे तुमको लेबलिंग PBR 322 के बाय हार्ट लर्न हो ही जाने चाहिए। तो चलो आंसर देखते हैं। उन्होंने बोला बताओ A B C and D क्या है, तो ए हुआ तुम्हारा एम्पीसाइक्लिन। अब देखो यहाँ पे ए एम पी आर सब एक जगह दिया हुआ है, पर करेक्ट मेथड जो तुम्हारे एनसीईआरटी में ड्रॉन है वो क्या है, इस तरीके से लिखना, ए एम पी आर नीचे और आर ऊपर, resistant gene. Tetracycline O R I origin of replication, और ये क्या है आर ओ पी, जो क्या कंट्रोल करने वाला है, नंबर ऑफ कॉपीज। अच्छा एक बात बताओ, ये एम्पीसिलिन और टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंट जीन है क्या? मैम ये सिलेक्टेबल मार्कर है, पता लगाने के लिए कि मेरा जो रिकॉम्बिनेंट डीएनए गया है क्या वो प्रॉपरली आगे पास हुआ है, मेरे सेल्स के अंदर एंटर किया है। अगर मैं ई कोलाई में ग्रो कर रही हूँ तो क्या मेरा इतनी मेहनत किया हुआ रिकॉम्बिनेंट डीएनए गया है, कैसे पता चलेगा? सिलेक्टेबल मार्कर्स का यूज करके। इस केस में सिलेक्टेबल मार्कर क्या है मैम? एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट जीन है। पर दूसरा तरीका क्या जो तुम पढ़ चुके हो मैम, क्रोमोजेनिक भी जीन यूज किए जा सकते हैं जो कलर दे। कैसे colour? Blue colony, white colony, याद आया? अगर व्हाइट कॉलोनी है मतलब क्या मेरा जीन पास हो गया है, ट्रांसजेनिक है वो, रिकॉम्बिनेंट डीएनए प्रेजेंट है। और अगर ब्लू कलर कॉलोनी है मतलब मेरा जीन ऑफ इंटरेस्ट नहीं गया है, ठीक है, याद रहेगा। चलो आगे मूव करते हैं।
अच्छा, अब उन्होंने वही चीज, अब हर चीज एक्सप्लेन भी तो करो, इतना मैंने सब कुछ बोल दिया। तो ए देखो यहाँ पे लिखा है ना सही तरीके से, तो ए क्या है, एम्पिसिलिन रेजिस्टेंट जीन दिखा। अब it act as a selectable marker which provide resistant again antibiotic ampicillin. Similarly tetracycline क्या है, रेजिस्टेंट जीन है जो किसके अगेंस्ट रेजिस्टेंट दिलाता है, एंटीबायोटिक टेट्रासाइक्लिन। ओके, यहाँ लिखा है, ठीक है। It, it act as a selectable marker which provide resistant again antibiotic tetracycline. अब ओराई, ओराई मतलब origin of replication. This sequence act as a site from where replication क्या शुरू होगा, शुरू होगा जहां से। This sequence also control copy number of linked DNA. अब आरओपी क्या है, तो आरओपी का फुल फॉर्म जरूर लिख लो, repressor of primer, it is responsible for restricting the plasmid copy number. आई बात समझ में, जो क्या कंट्रोल करने वाला है, जो प्लाज्मिड का कॉपी नंबर को रिस्ट्रिक्ट करने वाला है। तो इसमें से ये वाला पॉइंट तुम्हारे ज़रूर एनसीईआरटी में नहीं दिया हुआ है, कुछ पब्लिकेशंस में दिया है, कुछ में नहीं दिया है, तो चाहो तो लिख लो, क्योंकि आरओपी मतलब क्या, रिप्रेसर ऑफ प्राइमर, ठीक है। क्या करेगा वो, रिप्रेस कर रहा है मतलब रिस्ट्रिक्ट कर रहा है, रुक जा बाबा, ठीक है, रिस्ट्रिक्ट कर रहा है किसको, प्लाज्मिड के कॉपी नंबर को। हुआ क्लियर? मूव करें आगे। अच्छा, इसी में अब देखो वो और लेबलिंग क्या कर सकते हैं जो मैंने बताई थी, इंपॉर्टेंट है, इकोराई आर वन, क्यों, क्योंकि एक रिस्ट्रिक्शन साइट है, कट करने वाली जगह है। सिमिलरली हिंद थ्री भी, ये भी क्या है, कट करने वाली जगह है। कौन कट करेगा, रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज, जो क्या है, एक मॉलिक्यूलर सिजर। सिमिलरली ये दोनों भी क्या है, रिस्ट्रिक्शन साइट है, ये दोनों भी क्या है, रिस्ट्रिक्शन साइट है। मैम ये इनका तो समझ में आ गया क्योंकि इसका हमने पढ़ा है जी ए ए टी टी सी, इसका बुक में लिखा है कि, अ, छह बेस पेयर को कट करता है, पर ये दोनों क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इससे क्या बन सकता है, क्रिटिकल थिंकिंग का क्वेश्चन बन सकता है। अगर क्वेश्चन में पूछ लिया कि इस साइट पे पी एस टी वन या P U P, P V U one site पे अगर कुछ, अ, अ, मतलब रिकॉम्बिनेंट डीएनए अटैच हुआ है तो बताओ कौन सा resistant antibiotic resistant gene use करोगे, ये यूज होगा क्या एम्पिसिलिन? नहीं, क्यों, क्योंकि इसको क्या बोलते हैं, इंसर्शनल इनएक्टिवेशन। उस केस में अगर यहाँ पे तुम्हारा रिकॉम्बिनेंट डीएनए ऐड हुआ है तो तुम क्या यूज करोगे, टेट्रासाइक्लिन को यूज करोगे as a antibiotic resistant gene या सिलेक्टेबल मार्कर। अगर टेट्रासाइक्लिन वाली जगह पे कुछ इंसर्ट हुआ है तो एम्पिसिलिन को यूज करोगे। इतना याद रहेगा। मूव करें आगे, चलो।
क्वेश्चन है, A patient has suffered myocardial infarction, मतलब हार्ट अटैक। जल्दी बताओ क्या क्या पढ़ा है मैम। हार्ट अटैक मतलब ब्लड कोलेस्ट्रॉल का लेवल कम करना है तो उसके लिए हम यूज़ कर सकते हैं हमारे स्टैटिन्स को। और अगर जो मतलब या तो बनने मत दो या तो जो डाई जो ऑलरेडी बना हुआ है कोलेस्ट्रॉल उसको क्या कर दो, डिजोल्व कर दो, ठीक है। अच्छा, स्टैटिन अगर करोगे तो कहाँ से निकलेगा, मतलब तो उसका ऑर्गेनिज्म कौन है मैम, मोनास्कस परप्यूरा, ठीक है, याद आ गया। चलो आगे बढ़ते हैं। And clot were found in his blood vessel, तो पता ही अभी तो बोला clot. Okay, name a clot buster that can be used to dissolve clot and the microorganism from which it is obtained. तो ध्यान से देखो, एक एक करके एग्जाम्पल पढ़ेंगे। अब देखो यहाँ पे डिफरेंट है, मैंने जो बोला वो क्या बोला कि जो ब्लड कोलेस्ट्रॉल लेवल को कम करे, कम करे किस तरीके से, जो स्टैटिन होता है वो कॉम्पिटिटिव इनहिबिटर रहता है, मतलब नॉर्मली ही कोलेस्ट्रॉल के मॉलिक्यूल को बनने नहीं देगा। पर यहाँ पूछा क्या है, क्लॉट बस्टर, मतलब ऑलरेडी जमा हुआ क्लॉट है उसको तोड़ना है, तो उसको तोड़ने के लिए किसका यूज करोगे, किसी और का नहीं भैया, स्ट्रेप्टोकाइनेस का, जो कौन प्रोड्यूस किया है, बाय बैक्टीरियम स्ट्रेप्टोकोकस, जो किसकी तरह काम करेगा, क्लॉट बस्टर की तरह काम करेगा, जिस पेशेंट के लिए जिन, जिस जो अंडरगो हुआ है हार्ट अटैक से, ठीक है। अब अगर तुमको ध्यान होगा, जब हमने लाइव सेशन में सैंपल पेपर डिस्कस किया था, सेम यही क्वेश्चन इस साल के सैंपल पेपर में दिया गया था। अंतर इतना था कि उन्होंने एक डायग्राम चिपका दिया था उसके साथ। कहानी as it is word to word यही ए लिखा हुआ है वहां पे, सिर्फ उन्होंने क्या किया, एक ऐसा डायग्राम दे दिया ऐसा यूं करके कि ये ब्लड वेसल है और यहाँ पे ऐसे ऐसे क्लॉट दिखा दिया। पहला ही क्वेश्चन था ये, पहला कि दूसरा ही क्वेश्चन था इस साल के सेट, अ, टर्म टू के सैंपल पेपर का, ठीक है। तो तुम्हें समझ में आ रहा है हर क्वेश्चन कितनी तरीके से रिपीट हो रहा है। और ये कौन सा है, ये ऑल इंडिया लेवल के 2019 का क्वेश्चन है, सेम क्वेश्चन अभी सैंपल पेपर में दिया हुआ है। आई बात समझ में? तो अपन को याद तो भैया करना है, मतलब ये वाला क्वेश्चन की वैल्यू सोचो कितनी ज्यादा है। चलो इसका बी पार्ट देखते हैं। A woman had just undergone a kidney transplant. Kidney transplant मतलब ऑर्गन ट्रांसप्लांट। जब भी ऑर्गन ट्रांसप्लांट होता है किस टाइप के ड्रग दिए जाते हैं, इम्यूनोसप्रेसिव ड्रग। तो इम्यूनोसप्रेसिव ड्रग या बायोएक्टिव मॉलिक्यूल का नाम बताओ, साइक्लोस्पोरिन ए। तो साइक्लोस्पोरिन, स्पोर मतलब स्पोर आना चाहिए, किससे ऑब्टेन्ड है जरा जल्दी से बताओ, थोड़ी देर पहले हमने डिस्कस किया था, किसी और से नहीं बल्कि ट्राइकोडर्मा पॉलीस्पोरम से। देखो खुद ही सब बोल दोगे, अब देखते पढ़ते हैं क्वेश्चन क्या है, ठीक है। इतना तो हमने पूरा आंसर ही बोल दिया। A bioactive molecule drug is administered to oppose kidney rejection by the body. What is a bioactive molecule? Name the microbe from which it is extracted. अभी तो बोला क्या है, साइक्लोस्पोरिन ए।
जो क्या है, is a bioactive molecule that act as an immunosuppressive agent in organ transplant patient. It is produced by fungi. कौन सा? ट्राइकोडर्मा पॉलीस्पोरम, याद रहेगा। चलो इसका थर्ड पार्ट देखते हैं कि वो क्या पूछ रहे हैं। What do doctors prescribe to lower the blood cholesterol level? लो ये आ गया वापस, ये 2020 के पेपर में था ब्लड कोलेस्ट्रॉल लेवल को लोअरिंग एजेंट। इनफैक्ट जो 2019 का हम दिल्ली वाला सेट पढ़ रहे, पढ़ रहे थे उसके एक टेबल में भी मैच द फॉलोइंग में दिया हुआ था। तो ब्लड कोलेस्ट्रॉल लोअरिंग एजेंट मतलब क्या? स्टैटिन। किससे ऑब्टेन हुआ? मोनास्कस परप्यूरा से। बोल ही दिया। चलो आगे पढ़ लेते हैं। In patient with high blood cholesterol, name the source organism from which this drug can be obtained. तो देखो जरा, statin produced by yeast Monascus purpurea has been commercialized as blood cholesterol lowering agent. These act as clot buster that can be used to dissolve the clot. मतलब दो, अगर अब इस वाले जो तुम्हारा सैंपल पेपर है उसमें उन्होंने दो पूछे थे कि दो ड्रग बताओ जो हार्ट पेशेंट को दिए जाते हैं। अब उन्होंने हार्ट पेशेंट भी नहीं बोला, उन्होंने बोला a person suffering from myocardial infarction. तो क्या लिखोगे? एक तो स्टैटिन लिखोगे, दूसरा क्या लिखोगे? स्ट्रेप्टोकाइनेस। इतना हुआ क्लियर। मूव करें अगले क्वेश्चन पे। तो देखो अगला क्वेश्चन क्या है, give reason for the following. अब रीजन है तो पैटर्न वही रखेंगे, क्या क्वेश्चन पढ़ो, पाँच सेकेंड लो, सब कुछ मेमोराइज करो, बाकी का बचा हुआ क्वेश्चन पढ़ो। Antibody mediated immunity is called humoral immunity. तो वो पूछ रहे बताओ ह्यूमोरल इम्यूनिटी को एंटीबॉडी मीडिएटेड इम्यूनिटी क्यों बोलते हैं। अब जैसे ही उन्होंने इम्यूनिटी वर्ड बोला तो तुमको कुछ याद आ रहा होगा। दो टाइप की मैम इम्यूनिटी पढ़ी है, एक है ह्यूमोरल, एक है सेलुलर। सेलुलर मतलब सेल के अंदर घुस के मारेगा, है ना, और ह्यूमोरल मतलब जो चीज ब्लड में घूम रही है। तो ब्लड में कौन घूम रहा है भैया? एंटीबॉडी घूम रहा है। एंटीबॉडी किसने प्रोड्यूस किया? बी लिम्फोसाइट में। वो कहाँ पे है? वो भी ब्लड में ही घूम रहा है। कुछ कुछ आया क्या समझ में? चलो आंसर देखते हैं। Antibody are the immunoglobulin that are produced by B lymphocyte. ठीक है, since these antibody are formed in the blood, the immune response is called a humoral immune response. तो याद क्या रखना है इस पे कि दो टाइप की हमारी इम्यूनिटी रहती है, एक रहती है ह्यूमोरल, एक रहती है सेलुलर। सेलुलर मतलब सेल है उसके अंदर जाके घुस के मारेगा, ठीक है, पर यहाँ ये जो एंटीबॉडी अंदर थोड़ी ना जा रही है, ये तो बाहर ही है। और ये एंटीबॉडी प्रोड्यूस किसने की? सबसे पहले बताओ एंटीबॉडी प्रोड्यूस कौन करता है? मैम बी लिम्फोसाइट, बहुत बढ़िया। और बी लिम्फोसाइट कहाँ रहता है? मैम ब्लड में घूमता रहता है। आई बात समझ में? तो जो चीज ब्लड में घूम रही है, मतलब जो सेल्स हमारे डिफेंस सिस्टम के लिए रिस्पॉन्सिबल है और सेल में ही ट्रैवल कर रहे हैं, ब्लड में ही ट्रैवल कर रहे हैं, तो वो कौन से कैटेगरी में आते हैं? ह्यूमोरल इम्यून रिस्पॉन्स। इतना हुआ क्लियर। अगला क्वेश्चन पढ़े, how is child protected from a disease from which he और she is vaccinated. तो जल्दी से बताओ, जैसे ही वर्ड वैक्सीनेशन याद आया तुम लोगों को अभी सब कोविशील्ड लगा होगा, है ना। तो वैक्सीनेशन मतलब क्या, जल्दी बताओ। वैक्सीनेशन मतलब ma'am, attenuated, heat killed, weakened, जो पैथोजन है उसी को इंजेक्ट किया जाता है अंदर, उसके अगेंस्ट बॉडी धीरे धीरे हिट एंड ट्रायल मेथड करके मोर स्पेसिफिकली बी लिम्फोसाइट और टी हेल्पर लिम्फोसाइट उसके अगेंस्ट बनाता है एंटीबॉडी। पर ये बनाते बनाते ये कैसी है, स्लो प्रोसेस है, और सिंस हमारी बॉडी खुद बना रही है इसलिए ये एक्टिव इम्यूनाइजेशन है। बट ये स्लो प्रोसेस है, एक्टिव इम्यूनाइजेशन है कब, जब प्राइमरी रिस्पॉन्स आ रहा है। पर ये नेचुरली नहीं हो रही, हमने ट्रिगर की है एक वैक्सीन डाल के, वैक्सीन नहीं, हमने पैथोजन इंजेक्ट करके, ठीक है। तो ये हम बोल सकते हैं ये आर्टिफिशियल एक्टिव इम्यूनिटी है। हाँ, ये जब होगा कि जब सेकेंड टाइम सेम पैथोजन आएगा तो ऑलरेडी मेमोरी सेल बनी हुई रहेंगी, तो उसके अगेंस्ट बस करना क्या है, पूरा डिफेंस सिस्टम आ जाएगा और उसके दुशुम दुशुम करके उन सबको भगा देगा, मतलब किल कर देगा। आई बात समझ में? आंसर देखिए अब। तो चलो, उन्होंने पूछा है बताओ कि एक बच्चे को मतलब how is child protected, एक बीमारी से कैसे प्रोटेक्शन मिलेगा जब उसको उसका वैक्सीनेशन हो गया। तो देखो, the principle of vaccination is based on the principle of क्या, मेमोरी। और ये मेमोरी गजनी वाली मेमोरी नहीं है भैया, ये परमानेंट मेमोरी है। हाँ, वापस गजनी वाली मेमोरी, गजनी मतलब पंद्रह मिनट याद रहा भूल गए, नहीं मतलब पंद्रह मिनट नहीं, मैं कुछ ड्यूरेशन बोल रही हूँ। पर परमानेंट याद कब रहता है, जब फोर्टीन ईयर के पहले उसको वैक्सीन लगे। किसी भी, अ, बच्चे को अगर फोर्टीन के पहले वैक्सीनेशन लगे, क्यों मैम? क्योंकि थाइमस ग्लैंड एक्टिव होती है, फोर्टीन ईयर्स के बाद थाइमस ग्लैंड डिग्रेड होने लगती है, फिर धीरे धीरे बॉडी कैसी मेमोरी शो करती है, गजनी इफेक्ट वाली, मतलब फिफ्टीन मिनट्स बाद नहीं भूल जाएगी, देखो मतलब कुछ समय तक, एक आध साल तक याद रखेगी फिर भूल जाएगी, इसलिए तो फिर बूस्टर डोज लगवाने पड़ते हैं। याद आया कुछ? देखो अब जैसे तुमने देखा होगा कि, अ, जब फर्स्ट डोज हो गया, सेकेंड डोज हो गया, ये तो कंप्लीट वैक्सीनेशन हो गया, पर हर साल के बाद, जैसे एक साल के बाद क्या आया था, बूस्टर डोज, तो वो तो लगवाना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि बॉडी को पता है कि ये इंसान फोर्टीन क्रॉस कर चुका है, अब इसके थाइमस ग्लैंड कैसा इफेक्ट शो करेगा, डिग्रेड हो चुका है, तो वो गजनी इफेक्ट शो करेगा। तो गजनी नहीं बनना है भैया, अगर कोई आ गया तो उसको कूटना है, नहीं तो वही हमारी पूरी बॉडी को डिस्ट्रॉय कर देगा। आई बात समझ? इसलिए क्या करते हैं, बूस्टर डोज लगाते हैं। तो ये पूरा गेम किसका है, मेमोरी का है, ठीक है। तो वैक्सीनेशन किस प्रिंसिपल पे काम करता है, memory of the immune system. In vaccination a preparation of antigenic protein of pathogen और इनएक्टिवेटेड पैथोजन। अब तुमने कैसे पढ़ा है, देखो इनएक्टिवेटेड पैथोजन बोलो, या फिर तुम बोलो एंटीजेनिक प्रोटीन बोलो, या फिर तुम बोलो कि एटेन्यूएटेड, हीट किल्ड, वीकेंड, इन पांचों में से कुछ भी लिखोगे सही ही जाएगा, ठीक है।
or inactivated pathogen vaccine is introduced in the body. The antibody produced in the body against this antigen, तो antibody produce होगा धीरे-धीरे टाइम के साथ, तो रिजल्ट क्या होगा <clears throat> कि antibody produced in the body against these antigen would neutralize the pathogenic antigen during actual infection. तो यहाँ actual infection से मतलब क्या है कि जब second immune response होगा। आई बात समझ में? अब तुम चाहो तो इसी को मॉडिफाई करके जैसे हमने डिस्कस किया कि प्राइमरी रिस्पॉन्स होता है, फिर वो, अ, B lymphocyte hit and trial method से और with the help of T H lymphocyte क्या बनाते हैं, मेमोरी सेल बनाते हैं। फिर जब एक्चुअल का सेकेंड रिस्पॉन्स होगा या सेकेंड अटैक होगा तो हमारी बॉडी के पास क्या है, पहले से प्री प्रिपेयर्ड, अ, मेमोरी सेल है जिसका यूज अप करके क्या बनाएगी बॉडी, एंटीबॉडी खुद को बचाने के लिए। ठीक है, तो ये जो लिखा है ड्यूरिंग एक्चुअल इन्फेक्शन, तो एक्चुअल इन्फेक्शन मतलब हमारा क्या है, सेकेंड रिस्पॉन्स या secondary response. This is how a child is protected from the disease for which he और she is vaccinated. हुआ क्लियर? इजी था। देखो जो बेस्ट तरीका है कि जो देखा है वर्ड पकड़ो, उससे रिलेटेड सब कुछ बोल दो और देखो आंसर में तुम खुद देख रहे हो वही सब लिखा हुआ है। <coughs> Okay, name the type of cells the AIDS virus enter after getting into the human body. तो अगर याद होगा एड्स वायरस जो है वो बेसिकली किसके कारण होता है, एचआईवी वायरस के कारण। और एचआईवी अटैक किस पे करता है मैम, हमारे बॉडी के जो डिफेंस सिस्टम है, इम्यून सिस्टम है, उसके कमांडर को कैप्चर कर लेता है। तो दो लोग आते हैं, पहला तो है मैक्रोफेज जिसको एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल भी बोलते हैं, और दूसरा क्या आया हमारे टी एच लिम्फोसाइट। तो देखो जरा, after getting into the body the AIDS virus, देखो यहाँ पे भी उन्होंने लिखा है ब्रैकेट में एचआईवी एंटर्स इनटू मैक्रोफेज। ठीक है, तो मैक्रोफेज में घुस गया, उसके बाद जो साइकिल शुरू होगी रीइंफेक्शन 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 की, वो किस पे होगी, हमारे मेन कमांडर पे, है ना। मेन कमांडर को क्या कर लिया, किडनैप कर लिया। अब जब कमांडर इंस्ट्रक्शन ही नहीं देखा कि यहाँ जाके लड़ो भैया, वहाँ जाके लड़ो भैया, वो पैर में कुछ हो रहा है वहाँ जाके लड़ो, लंग्स में कुछ हो रहा है वहाँ जाके लड़ो, तो जब ये बताने वाला ही नहीं है कोई, तो ये पूरी आर्मी खड़ी होके करेगी क्या, तालियाँ बजाएगी। वही होता है, तालियाँ ही बजाती है, है ना, क्योंकि लड़ते तो है नहीं। और रिजल्ट ये हो जाता है कि जिस पर्सन को एड्स होता है उसकी बॉडी इतनी वीक हो जाती कि नॉर्मल सर्दी खांसी से मर जाएगा। ठीक है, देखो तो simultaneously the virus enter into helper T H lymphocyte. हुआ क्लियर? आगे मूव करें। What is the breeding of crop, ठीक है, for enhancing their nutritional value call. अरे बाबा, न्यूट्रिशनल वैल्यू को इंक्रीज करने का टर्म बताओ। तो न्यूट्रिशनल वैल्यू और लिविंग चीज है तो कुछ बताना पड़ेगा। Why is a need felt for enhancing the nutritional value of crop. अब जरूरत क्या पड़ गई उस, अ, पर्टिकुलर, अ, इसकी न्यूट्रिशनल वैल्यू बढ़ाने के लिए तो हो सकता है नेचुरली नहीं मिल रहा हो। जैसे तुमने सुना होगा गोल्डन राइस, तो गोल्डन राइस एक ट्रांसजेनिक क्रॉप है। ट्रांसजेनिक क्रॉप में उसमें क्या और ऐड किया हुआ है मैम? विटामिन ए किया हुआ है। क्यों किया हुआ है? क्योंकि हो सकता है नेचुरली नहीं मिल रहा हो, तो अब जब चेंज ही हो रहा है उसका जेनेटिक मॉडिफिकेशन, तो किसी न्यूट्रिशन को ध्यान में रखते हुए उसको बनाए गए, ठीक है, तो इसको कुछ बोलते हैं। चलो आंसर देखते हैं। Breeding of crop to increase the nutritional value is termed as biofortification. अब ये वाला चांस आने का थोड़ा कम है। बेसिकली ये जो क्वेश्चन है ये दो चैप्टर का मर्ज होके बना है। एक है जो तुम्हारा ऑलरेडी टर्म टू से कट गया है, पर ये वाला क्वेश्चन कहाँ फिट होता है? हमारे जो बायोटेक्नोलॉजी है या माइक्रोब्स इन ह्यूमन वेलफेयर है वहां पे, ठीक है। इसलिए ये ऐसा क्वेश्चन है कि ये क्वेश्चन उस वाले चैप्टर में भी जाता है और ये क्वेश्चन तुम्हारे जो बायोटेक्नोलॉजी एप्लीकेशन है एंड इट्स एप्लीकेशन उसमें भी फिट होता है। आई बात समझ में? अब ध्यान से देखोगे तो ये वाला पोर्शन जो है ये समवॉट ब्रीडिंग से रिलेटेड और टर्म से रिलेटेड इतना सा क्वेश्चन है चैप्टर नंबर नाइन का, जो स्ट्रैटेजीज फॉर फूड एनहांसमेंट वाले का। पर ये वाला जो क्वेश्चन है कि उस एनहांसमेंट की जरूरत क्या पड़ गई, अरे ये जरूरत थी इसलिए तो ट्रांसजेनिक क्रॉप बनाए गए। कुछ आ रहा है समझ में? तो देखो CBSE बोर्ड क्या करता है, दो चैप्टर के जो कॉमन टॉपिक है उसको उठा के भी क्वेश्चन थ्रो करेगा, ठीक है। चलो देखते हैं, तो इसको क्या बोलते हैं, बायोफोर्टिफिकेशन। वापस ये वाली जो चीज है ये तुम्हारे नाइन चैप्टर में दी है जो टर्म टू में नहीं है, ठीक है, सुन लो ध्यान से। बट इसी क्वेश्चन को तुम किस पॉइंट ऑफ व्यू से एक्सप्लेन कर सकते हो, पूरा बायोटेक्नोलॉजी एंड इट्स एप्लीकेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से भी एक्सप्लेन किया जा सकता है। इसलिए ये ऐसा क्वेश्चन है जो दोनों जगह है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। Biofortification increase nutrition nutritive value of food crop and thus reduce under nutrition and deficiency of required nutrition. अब देखो, बोलोगे मैम फिर जब ये आने नहीं वाला तो हम पढ़ क्यों रहे? देखो यहां तक नहीं पूछेंगे जहां तक मैंने मार्क किया है, क्योंकि ये सब क्या है चैप्टर नंबर नाइन का है, पर उसकी जो बात की लाइन है यही उसको रीजनिंग में रख के पूछ सकते हैं। What is the basis of genetically modified organism in context to enhancing the nutritional value of the crop. कुछ आई बात समझ में? मतलब लैंग्वेज पूरे उस चैप्टर की लेंगे पर उसको कनेक्ट किससे कर देंगे, तुम्हारे बायोटेक्नोलॉजी एंड एप्लीकेशन से। तो वापस वही पांच पॉइंट बोलोगे कि क्या जरूरत पड़ी जीएमओ बनाने की, स्ट्रेसफुल कंडीशन टॉलरेट करे। दूसरा क्या बोलोगे कि न्यूट्रिशनल वैल्यू इंक्रीज करे। अब तुमको यहाँ न्यूट्रिशनल वैल्यू पे ही पूछा है तो फिर एग्जाम्पल बताओगे कि गोल्डन राइस उसके साथ विटामिन ए। अब मैं अब बोलोगे मैम फिर ये यहाँ क्यों डिस्कस करें, इसलिए डिस्कस कर रही हूँ कि पता होना चाहिए, भले ये क्वेश्चन लग रहा है उस चैप्टर का, पर सेम क्वेश्चन की सेम लैंग्वेज को यूज करके वो बायोटेक्नोलॉजी एंड एप्लीकेशन से भी पूछ सकते हैं। आगे मूव करें, चलो उसी का B part, rice, wheat and maize are the most commonly used food grains Uh, the world over. How have these grain improve in the nutritional value in comparison to the conventional variety? तो देखो ये कन्वेंशनल वैरायटी मतलब नॉर्मल में जो वैरायटी मिल रही थी, और हमने पढ़ा है गोल्डन राइस, क्या किया है उसमें, विटामिन ए, कौन सी टेक्नोलॉजी का यूज करके, रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी, एक जेनेटिफा-, जेनेटिकली मॉडिफाइड, अ, क्रॉप है वो, ठीक है। तो देखो एक ही क्वेश्चन है, उसको आंसर हम दूसरे चैप्टर के पॉइंट ऑफ व्यू से दे रहे हैं। तो आगे देखते हैं आंसर को। Biofortif-, uh, bot-, uh, biofortified maize has double the amount of essential amino acid like lysine and tryptophan. Biofortified wheat, uh, Atlas 66 has higher protein content. अब देखो बोलोगे मैम ये सब तो हमने चैप्टर 9 में पढ़ना था, पर जो कोर्स में तो है नहीं। हाँ मत पढ़ो, पर इसका आंसर अब तुम लिखोगे कैसे, इसलिए मैं ये क्वेश्चन डिस्कस कर रही हूँ। तो ये क्वेश्चन को तुम लिख सकते हो कि G M O genetically modified organism है, या इस केस में हमारा कौन सा है, ये, अ, जी एम क्रॉप है, है ना। और उस केस में हमने उसकी न्यूट्रिशनल वैल्यू कैसे बत-, अ, बढ़ा दी है, न्यूट्रिशनल वा-, वैल्यू बढ़ा दी है रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी का यूज करके, जहां पे एग्जाम्पल के साथ बताओगे कि गोल्डन राइस है और गोल्डन राइस में क्या इंक्रीज हुआ है, विटामिन ए, ठीक है। जो बुक में दिया है वही उठा के एग्जाम्पल आंसर बताओ, फिर तुमको सही जाएगा, मतलब जो, अ, मार्किंग स्कीम में आएगा वही लिखा हुआ मैच करेगा तुम्हारे से, ठीक है। तो याद रखना बहुत बार वो लैंग्वेज, लैंग्वेज का पैटर्न है वो किसी दूसरे चैप्टर का उठा सकते हैं, पर क्योंकि वो उसको कनेक्ट किससे करे, तुम्हारे उसी चैप्टर से, मतलब आंसर तुम्हारा जो तुम्हारे टर्म 2 में उसी से आने वाला है, पर वर्ड्स का थोड़ा वेराइटी या वर्ड्स को मॉडिफाई करके जरूर पूछा जा सकता है, ठीक है। अब देखो ये बोल सकते हो क्यों, अब देखो बायोफोर्टिफाइड की जगह पे वो क्या लिख दे, जीएमओ लिख दे, क्या है उसमें, more protein content, more micronutrient, more vitamin and essential amino acid, ठीक है। ये तो हमने पढ़ा ही हुआ है ना कि जीएमओ की जरूरत क्या पड़ गई, तो उसमें से एक है ये न्यूट्रिशनल वैल्यू को इंक्रीज करना। <coughs> चलो आगे मूव करते हैं। Write the scientific name of the, ठीक है साइंटिफिक नेम लिखना है, of the source plant from where opioids and cannabinoids are extracted. तो अगर ध्यान से ये क्वेश्चन देख रहे हो, 2020 के पेपर में भी यही सेम क्वेश्चन पूछा गया था। तो ओफॉइड्स किससे निकाला था मैम, ओपियम प्लांट से। नाम बताओ मैम, पॉपी प्लांट, और टेक्निकल नाम बताओ क्योंकि साइंटिफिक नेम पूछ रहे हैं मैम, पैपेवर सोमनीफेरम। बहुत बढ़िया। कैनाबिनॉइड कहाँ से निकाला गया था मैम, कैनबिस सटाइवा से। आंसर देखो, पैपेवर सोमनीफेरम और द ओपियम प्लांट या पॉपी, ठीक है पॉपी भी बोलते हैं उसको। Okay, is the source of many opioids and cannabinoids. Cannabinoids को मोर स्पेसिफिकली हम लिख सकते हैं कैनबिस सटाइवा। तुम्हारी बुक में एक डायग्राम के ऊपर दिया हुआ है, ठीक है। चलो क्वेश्चन नंबर टू पे आते हैं। Write their receptor site in human body. देखो सेम टू सेम क्वेश्चन 2019 में भी पूछा, सेम टू सेम क्वेश्चन 2020 में भी पूछा, ठीक है। मतलब लैंग्वेज भी उन्होंने चेंज करने का कष्ट नहीं उठाया, कितने आलसी लोग हैं, ठीक ठीक है, हमारा फायदा हो रहा है। तो देखो राइट देयर रिसेप्टर साइट, तो ओपॉइड्स की कहाँ पे है? दो जगह पे है। कहाँ पे है? एक तो सेंट्रल नर्वस सिस्टम में है, मतलब ब्रेन और ब्रेन की चोटी, that is brain and spinal cord, और दूसरा कहाँ पे? हमारे गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक में है, ठीक है। बट कैनाबिनॉइड्स का कहाँ पे? सिर्फ ब्रेन में है। याद रखना उन्होंने क्या पूछा है? रिसेप्टर साइट पूछा है। दो अलग अलग चीजें हैं, एक है रिसेप्टर साइट जहां पे वो जाके बाइंड होगा, और दूसरा है एफेक्टर साइट कि बाइंड होने के बाद वो किस किस सिस्टम की बैंड बजा रहा है। तो जो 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 सिस्टम बैंड बजते हुए दिख रही है वो ही तुम्हारी एफेक्टर साइट, क्योंकि रिजल्ट दिख रहा है ना, फिजिकली तुमको दिख रहा है अरे ये गड़बड़ हो गया इसका, ये गड़बड़ हो गया, ये गड़बड़ हो गया। आई बात समझ में? वो क्या है? एफेक्टर साइट। और रिसेप्टर मतलब हमारी बॉडी में वो जाके एब्जॉर्व कहाँ हो रहा है या अटैच कहाँ हो रहा है ताकि वो अपना एक्शन दिखा सके, ठीक। तो देखो जैसे ऐसे सिंपल तरीके से समझाती हूँ। सपोज करो तुम्हारे सपोज कर लेते हैं, ठीक है, मार्क्स आने नहीं वाले गंदे, या अब तो अच्छे ही आएंगे। सपोज पहले कभी मार्क्स गंदे आए थे, ठीक है, तो तुम्हारा रिसेप्टर साइट कहाँ था? तुमने मम्मी को आके बता दिया, ठीक है, मम्मी को बताया, रो लिया, मम्मी गंदे मार्क्स आए ये वो, ठीक है, बहाने भी देख दो बना दिए। पर एफेक्टर साइट कहाँ दिखा? पापा। जैसे ही मम्मी ने पापा को बताया तो पापा ने बोला आओ जरा हाथ साफ किया जाए, मार्क्स गंदे आते हैं। आई बात समझ में? तो रिसेप्टर साइट अलग है और रिसेप्टर किसी को देगा, इंफॉर्मेशन ट्रैवल करेगी और फिर एफेक्टर साइट दिखेगा। आई बात समझ? चलो आंसर देखते हैं। Opioid receptor are present in human brain, spinal cord. अब देखो इसी को हम दोनों करके क्या बोल सकते हैं? सेंट्रल नर्वस सिस्टम, सीएनएस, या तो अलग अलग लिख दो, लिख दो, इंटेस्टाइन एंड स्टमक। अब इसी को उन्होंने क्या लिखा था? गैस्ट्रो मतलब स्टमक, क्योंकि गैस्ट्रो का मतलब ही होता है स्टमक, इंटेस्टाइनल ट्रैक। हुआ क्लियर? अब abuse of opioid activates the opioid receptor leading to lung oedema. अब देखो ये जो रिसेप्टर है, अब इसका क्या रिजल्ट क्या होगा, ये सारा इफेक्टर वाली जगह है, ठीक है, कि जुड़ा कहीं और और इफेक्ट क्या हो रहा है, तुम्हारा लंग एडिमा हो रहा है, रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम हो रही है, कार्डियक और रेस्पिरेटरी कोलैप्स हो रहा है। इतना हुआ क्लियर। अब देखो abuse of opioid lead to dose tolerance and physiological dependence on opioids. Clear हुआ? अब देखते हैं आगे। Okay, write by taking a suitable example the convention followed for naming the restriction enzyme. ये पूछ रहे हैं बताओ कि रिस्ट्रिक्शन एंजाइम को नाम कैसे करते हैं, नामकरण कैसे किया जाता है रिस्ट्रिक्शन एंजाइम का। तो एक एग्जाम्पल ले लेते हैं, जैसे ई कोलाई आर वन। तो ई कोलाई अगर याद होगा हमने पढ़ा था कि सबसे पहले क्या लेते हैं कि सोर्स कहाँ से लिया गया है, तो ई कोलाई, ई और सी ओ, जो ये लिखते हो तुम ई सी ओ, तो ये कहाँ से लिया गया है, ई कोलाई से लिया गया है।
आर मतलब उसका स्ट्रेन नंबर कौन सा है और वन जो रोमन में लिखते हैं वो कौन से सीरीज से ऑब्टेन किया है। चलो अब एक एग्जाम्पल के साथ पढ़ते हैं। Restriction enzyme name based on the species from which they are isolated. जैसे मैंने बताया ई कोलाई में ई को मतलब ई सी ओ क्या स्टैंड करता है, ई कोलाई, ठीक है। For example, restriction enzyme BAM H1 got its name from the source species Bacillus amyloquefaciens, ठीक है, बैसिलस अमाइलोक्यूफेशियंस, तो बाम बी ए एम, ठीक है। अब बोलोगे मैम ये सब याद थोड़ी ना रहेगा, तो ये कौन बोल रहा है याद रखने के लिए, तुम तो ये याद रखो सबसे बढ़िया ई कोलाई आर वन। तो ई कोलाई का ई सी ओ कहाँ से मिला, ये मिला तुम्हारा ई मतलब एस्चेरिचिया और कोलाई, ठीक। उसके बाद देखो B come from the first letter of the genus Bacillus, M come from the first two letters of the species amylo, uh, amylophaciens, ठीक है। uh, उसके बाद H come from the strain of the species that is H। जैसे हम R है क्या, R क्या है हमारा स्ट्रेन है, ठीक है। और वन क्या है, मतलब वन जो कैपिटल रोमन लेटर है वो क्या है, ऑर्डर है। रोमन लेटर आई रिप्रेजेंट मतलब one represent the order in which the enzyme was isolated from the species. तो वो अब बोलोगे मैम ये याद नहीं रहता, कोई बात नहीं। यहाँ देखो E coli R one, E को क्या है तुम्हारा, ई कोलाई से लिया गया है, पहला लेटर जीनस का, बाकी के दो लेटर किसके, स्पीशीज के। यहाँ पे उन्होंने किसका एग्जाम्पल लिया है, बाम एच वन, तो बी है बैसिलस, ए है अमाइलोक्विनफेशियंस का, ठीक है। तो ए, ए जो हमारा बी है वो हुआ फर्स्ट लेटर जीनस का, और ए एम जो बाम बोलते हैं, ए एम किसका हुआ, तुम्हारे स्पीशीज के फर्स्ट टू लेटर। उसके बाद एच, एच क्या हुआ, इसका स्ट्रेन हुआ, और आई क्या हुआ, आई मतलब रोमन वाला आई है, तो वो कहाँ से है कि किस सीरीज में या किस सीक्वेंस में ऑब्टेन किया गया है। इतना हुआ क्लियर। वैसे इस, इस पर्टिकुलर क्वेश्चन के चांसेस कम रहते हैं, पर अब खुद ही देख लो। अब ये क्या है, ये वो एरिया, ये ग्रे एरिया बोलते हैं, ठीक है। कुछ कुछ एरिया रहते हैं पेपर में जो जनरली तुम लोग छोड़ के जाते हो, सोचते हैं अरे ये कहाँ से आएगा, ठीक है। और अगर वही उनको डिफरेंस क्रिएट करना है, अगर CBSE को लगा यार पेपर तो ऐसा है कि सब जन कर लेंगे, चलो कुछ क्वेश्चन थ्रो करते हैं जो शायद ही किसी ने पढ़े हो, तो ये उस कैटेगरी में आता है, शायद ही किसी ने पढ़े हो। आई बात समझ? मूव करें आगे, पर हम तो सब पढ़ के जाएंगे। तो देखो अब तुम्हारे पास दो एग्जाम्पल है सेम को एक्सप्लेन करने के लिए, तो एक काम करो फटाफट स्क्रीनशॉट ले लो और उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। ओके, रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस, ठीक है। एंडोन्यूक्लियस जैसे याद आया, क्या याद आया मैम, एक ऐसा एंजाइम जो डीएनए के अंदर स्पेसिफिक साइट में कट लगाता है। बहुत बढ़िया, एक एग्जांपल बताओ मैम, अभी तो पढ़ा E coli R one BAM H one, ठीक है। अब ये क्या है मैम, रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस है। अच्छा, ई कोलाई आर वन की स्पेशलिटी क्या है मैम, वो G A A T T C palindrome sequence को पहचानता है और जी और ए के बीच में कट लगाता है। मैम रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस हमेशा जो फॉरेन डीएनए है मतलब जीन ऑफ इंटरेस्ट उसके लिए और जो वेक्टर है उन दोनों के लिए सेम यूज करना चाहिए। ठीक, याद आ गया। अब पढ़े आगे। Restriction endonuclease have played a very significant role in rDNA technology, recombinant DNA technology. Explain the role of E. coli R1 and DNA ligase in the formation of recombinant DNA. तो ध्यान से देखो, बेसिकली वो वही टेबल वही चार्ट तुमसे फिर से पूछ रहे हैं। कौन सा वाला? यहां देखो, ये वाला। आई बात समझ में? मतलब गोल घूम के ऐसा नहीं तो वैसे। तो ये क्वेश्चन भयंकर इंपॉर्टेंट है। क्यों भयंकर इंपॉर्टेंट बोल रहे हो मैम? 2020 में भी आया था, दोनों सेट्स में आया था, डायरेक्टली और इनडायरेक्टली। और 2019 के अभी तक हम दूसरा सेट डिस्कस करें उसमें भी वापस आ गया। तो देखो ये बनाने के लिए तो आने वाला है बॉस, मतलब अगर बनाने के लिए नहीं आया, उनको दया आ गई तुम लोगों पे, तो ये दे देंगे, लेबलिंग गायब कर देंगे और पूछेंगे तुमसे, या फिर पूरा इन डिटेल तो पूछेंगे। अब देखो इस वाले क्वेश्चन में यहाँ पे उन्होंने कहीं मेंशन नहीं किया है कि ड्रॉ करो डायग्राम को, पर वापस जिस जिस टेक्नोलॉजी या जिस जिस टॉपिक के बारे में तुम्हारे एनसीईआरटी में डायग्राम दिया हुआ है, हम क्या करेंगे, ड्रॉ करके जाएंगे। ठीक है, तो इतना जो सब कुछ डिस्कस किया, चलो एक एक करके देखते हैं। Recombinant DNA technology implies engineering an organism DNA to host a gene of interest that impart to its desired character. मतलब हम ऑर्गेनिज्म के डीएनए में कोई जीन ऑफ इंटरेस्ट दूसरे ऑर्गेनिज्म का जिसको एक पर्टिकुलर कैरेक्टर दे रहा है वो उठा के इंजेक्ट कर लेते हैं। जैसे एग्जाम्पल हुआ हमारा स्पाइडरमैन। तो स्पाइडरमैन मतलब एक नॉर्मल इंसान था जिसका नाम पीटर पार्कर था, उसमें हम चाहते थे कि उसमें मकड़ी की क्वालिटी आ जाए, है ना, वो चलने लगे, जाली फेंकने लगे। तो हमने क्या, हमने नहीं मतलब मूवी, मार्वल मूवी ने क्या किया कि उसका जो जो वहां पे बोलते भी है, एक सीरीज में बोलते भी कि ये क्या है, रिकॉम्बिनेंट स्पाइडर है या ट्रांसजेनिक स्पाइडर है। तो स्पाइडर ने जैसे ही उसको काटा, अपना एक डीएनए का टुकड़ा दे दिया और वो पीटर पार्कर के सेल में जाके जुड़ गया। अब हुआ ये कि उसका जो कैरेक्टर था, मकड़ी का जो कैरेक्टरिस्टिक थे, दीवार पे चढ़ना, जाले फेंकना, वो सब किस में आ गया, पीटर पार्कर में आ गया और बन गया वो स्पाइडरमैन। आई बात समझ में? वापस मूवी है, मूवी का एग्जाम्पल यहाँ मत लिख के आना, मैं तुम्हें समझाने के लिए बता रही हूँ, ठीक है। अब for the said need it is required to isolate the gene from the source of organism and amalgamate it with the vector that will carry the gene of the host. मतलब सबसे पहले तो आइसोलेट करो, मकड़ी में से वो जीन ऑफ इंटरेस्ट निकालो, उसके बाद जहां पे एंटर करवाना है तो एंटर किसके थ्रू होता है, एक वेक्टर के थ्रू होता है। तो ये टुकड़ा कहाँ फिट हो, इस टुकड़े में, इसलिए क्या यूज करोगे, मॉलिक्यूलर सिजर यूज करोगे। और वो मॉलिक्यूलर सिजर कुछ और नहीं बल्कि रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियेज है। और सेम मॉलिक्यूलर सिजर से यहाँ भी कट लगाओगे, यहाँ भी कट लगाओगे, यहाँ मतलब मैम जीन ऑफ इंटरेस्ट में और यहाँ मतलब मैम वेक्टर में, ठीक। देखो जरा, E. coli R1 is a restriction endonuclease. It is an example that is able to cut the DNA at a specific palindromic Recognition sequence GAATTC. We use this to cut both the desired gene and the vector DNA. Because of the specificity, both will cut at the same sequence and give complementary will be attached to the other segment as they are sticky ends. क्यों sticky end? क्योंकि ये single stranded बन गए, overhanging stretch बन गए और दोनों के बेस पेयर क्या है, एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट्री, मतलब एकदम फिट हो जाएंगे। ठीक है, चलो आगे पढ़ते हैं। We can, uh, expect a fair probable attraction between the desired gene and the vector DNA. क्यों attraction रहेगा? क्योंकि अगर तुम्हारे जीन में G लिखा है तो यहाँ पे क्या लिखा है, C लिखा है। अगर जीन ऑफ इंटरेस्ट में A लिखा है तो यहाँ क्या लिखा है, T लिखा है। ठीक, आगे which was, uh, cut by the same enzyme. क्यों ये सेम कॉम्प्लीमेंट्री? क्योंकि सेम एंजाइम ने कट किया है। DNA ligase is another enzyme that join these segment by creating phosphodiester bond between the segment, thereby creating our recombinant DNA. तो जो काट तो दिया, काटने के बाद क्या करते हो, जोड़ोगे ना, ग्लू तो लगाओगे, तो ग्लू का नाम क्या है, मॉलिक्यूलर ग्लू या फिर डीएनए लाइगेज। कैसे जोड़ता है, बाय फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड। ठीक है, चलो आगे देखते हैं। Hence we can see both the enzymes have uh, pivotal roles in recombinant DNA technology. इतना हुआ क्लियर। देखो आगे, तो यही डायग्राम क्या करोगे, वापस बनाओगे। वापस मैंने तरीका बताया कैसे बनेगा ये डायग्राम, मत देखो अगर बहुत कंफ्यूज हो रहा है तो। पहले तो क्या करो, यहाँ पे ऐसा डबल स्ट्रैंडेड बनाओ, फिर दूसरा यहाँ पे डबल स्ट्रैंडेड बनाओ। यहाँ क्या उठा के लिखो, जी ए ए टी टी सी, इसका उल्टा C T T A A G, as it is उठा के यहाँ लिखो जी ए ए टी टी सी, इसका उल्टा C T T A A G. अब तुमको याद रखना है तुम्हें कट कैसे लगाना है, कुछ इस तरीके से कट होना चाहिए। ठीक है, और कट क्यों होगा, क्योंकि जी और ए के बीच में ही कट लगेगा, मतलब कुछ इस जगह ही कट आएगा और कुछ इस जगह ही कट आएगा। वापस अब तुम लोग कंफ्यूज हो जाओगे, मैम इसका क्या करना है, हटा देना है। तो अगली स्टेप में क्या करोगे, इन दोनों को हटा के फिर से ये डायग्राम बनाओ। ठीक है, तो अब इन दोनों को हटा दिया, तो यहाँ जी है, यहाँ सी है, टी टी ए ए। ठीक है, यहाँ पे हमने बनाया, यहाँ जी लिखा, सी बना, टी टी ए ए। ठीक है, अब यहाँ का ये जी मत लिखना क्योंकि यहाँ भी कट लगेगा और ये हट जाएगा, ये पूरा ही हट जाएगा। ठीक है, क्योंकि हमें जोड़ना है। अब देखो, अब दोनों क्या बन गए, कॉम्प्लीमेंट्री बन गए। अब इसका क्या यूज करोगे, यहाँ एक और लेबलिंग क्या लिखोगे, डीएनए लाइगेज। और ये इसको क्या लेबल करोगे, ये कुछ और नहीं बल्कि क्या है, स्टिकी एंड या फिर single stranded DNA, single stranded DNA. दूसरा नाम ओवरहैंगिंग स्ट्रेच, ओवरहैंगिंग स्ट्रेच, तीसरा नाम स्टिकी एंड, बस। और अब थर्ड स्टेप में क्या करोगे, दोनों को पास में ले आओ। तो जब थर्ड स्टेप में क्या करने वाले हो, कुछ नहीं, वापस यही बनाओ, जी लिखो, सी लिखो, टी टी ए ए। अब बोलोगे मैम हम सिर्फ पेंसिल से ही डायग्राम बना सकते हैं, हाँ तो फिर आप थोड़ा एक को लाइट बना देना और एक को थोड़ा डार्क बना देना पेंसिल का यूज करके, ठीक है, ये हो गया। और यहाँ पे क्या लिख दो, डीएनए लाइगेज, बस हो गया, यही था तुम्हारा डायग्राम, याद रहेगा, इजी है। देखो ये वही चीज है, अब यहाँ तुम्हें ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड लग रही है, यहाँ सिंपल वे में बताया मैंने तुमको, ठीक है। चलो तो यहाँ पे तुम्हारा जो 2019 का पेपर है वो होता है ख़त्म। अगर कुछ पेपर का डिस्कशन लग रहा है कि वापस करना है, वापस रिवाइज करना है मैम, तो क्या करोगे, वेबसाइट पे जाओगे, टाइप करोगे W W W dot magnet brains dot com, जैसे क्लिक करोगे ये होम पेज आएगा, अपनी क्लास सेलेक्ट करोगे, सब्जेक्ट सेलेक्ट करोगे, चैप्टर सेलेक्ट करोगे और सुनना शुरू करोगे। एंड लाइक शेयर सब्सक्राइब करना नहीं भूलोगे, बने रहना है मेरे साथ, मैं अभी और बहुत सारे पेपर लेके आने वाली हूँ, तो बने रहना है, आधा आधा मार्क्स भी बहुत इंपॉर्टेंट है। सो तब तक स्टडी हार्ड।